Hello everyone, welcome to my channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। दोस्तों आज मैंने स्टॉक चुना है Axis bank limited. आज मैं आप सभी को Axis bank limited के ऊपर चार्ट एनालिसिस करके बताऊंगा बेस्ड ऑन लेवल्स एंड कल के लिए इसके अंदर जो जो टारगेट्स निकल के आने वाले हैं वो आपको आगे चल के वीडियो में दे दूंगा। दोस्तों देखिए, आपने मेरा पिछला वीडियो जो मैंने Axis Bank के ऊपर अपलोड किया था, जो आप वो देखा होगा तो आपको बहुत अच्छा मुनाफा हुआ होगा, क्योंकि मैं जो उसके अंदर टारगेट्स दिया हूँ उसके दूसरे दिन वो पूरे के पूरे अचीव हो गए हैं। दोस्तों आप एक बार जाइए, मेरा पुराना जो मैंने अपलोड किया था Axis Bank के ऊपर वीडियो वो देखिए, उस पर पेपर वर्क करिए, उसके दूसरे दिन वो टारगेट्स अचीव हुए हैं नहीं हुए आपको खुद समझ में आ जाएगा। दोस्तों आप मेरे यूट्यूब चैनल के लिए नए हो तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, मेरा telegram channel ज्वाइन करें for intraday live tips and stock market updates के लिए। दोस्तों मैं जो आपको टारगेट्स बता चुका हूँ, लेवल्स बता चुका हूँ, वो पूरे के पूरे अचीव होते हुए इस स्टॉक ने उधर से रिवर्सल ले लिया है। वहाँ से मैंने आपको अपर टेन टारगेट भी बताया था, वो अपर टेन टारगेट अभी भी फिक्स है दोस्तों, आप उधर ही ठहरे रहिए। स्टॉक नीचे जा रहा है, आप ऐसा समझ के सेल करने की कोशिश करेंगे, सेल मत करिए दोस्तों, क्योंकि मैं आपको जो टारगेट्स दे चुका हूँ उसके अंदर वो तो टारगेट्स पूरे के पूरे अचीव हो चुके हैं। ये स्टॉक हम लोगों को रीबाई करने का चांस दे रहा है। देखिए आप ऊपर भी बाई करे होंगे तो स्टॉक नीचे आ रहा हो तो भी आप नुकसान में होंगे, पर आप क्या करिए, उसके आधा सा आधा क्वांटिटी आप इधर भी बाई करके चल सकते हैं दोस्तों। आपको उसके आधे लेवल के ऊपर जाते ही आप लोगों को मुनाफा डबल हो जाएगा। देखिए मैं डबल कहकर आप लोगों को लालच पे नहीं ला रहा हूँ, क्योंकि स्टॉक ही ऐसा है जो हम लोगों को चांस देता है रीबाई करने का, यानी आप ये लेवल पे बाई करके चले, ऐसा बताता है चार्ट एनालिसिस के अंदर। फिर भी ज़्यादातर लोगों को पता नहीं होता, बस ये स्टॉक नीचे जा रहा है, इसके लिए ज़्यादातर लोग स्टॉक को सेल कर देते हैं। देखिए आप भी ऐसे गलती करे होंगे, मैं भी गलती कर चुका हूँ, बहुत साल पहले ऐसी गलती कर चुका हूँ, वो गलती मैं कभी भी नहीं दोहराता हूँ। आप ये गलती नहीं कर रहे हो तो ठीक है, करे होंगे तो दोस्तों आप वो गलती मत करिए फिर से स्टॉक को सेल करने की। बस आप एक ही काम करिए, इसके अंदर की आप बाइंग करके चलिए, रीबाई करने के चलिए। देखिए छोटा सा पैनिक सिचुएशन है दोस्तों, इतना भी बड़ा नहीं है, आपका पूरा कैपिटल जीरो हो जाएगा, आपका कैपिटल आधा का आधा हो जाएगा, ऐसा नहीं है दोस्तों। Axis Bank एक स्टैंडर्ड कंपनी है जो इसके अंदर हम लोग कहीं पर भी किधर भी बाइंग और सेलिंग कर सकते हैं। इस स्टॉक के अंदर मैंने आपको लेवल्स बता दिए थे, अगर ये 370 लेवल्स ब्रेक करेगा तो नीचे जाते हुए दिखेगा, फिर भी थोड़ा सा नीचे जाके रिवर्सल लाएगा स्टॉक, मैंने ये भी बता दिया था। अगर ये ऊपर लेवल्स जो मैंने लेवल्स बताए हैं वो भी पूरे के पूरे अचीव कर चुका है, अचीव करने के बाद ही स्टॉक के अंदर रिवर्सल आया है दोस्तों। मैं ऐसा भी नहीं बोल रहा हूँ जो मैं आपको टारगेट्स बताया हूँ वो अचीव नहीं हुए हैं, मैं आपको पूरी की पूरे हंड्रेड परसेंट श्योर बता रहा हूँ, पूरे के पूरे टारगेट्स लेवल्स अचीव होने के बाद ही ये रिवर्सल आ रहा है। मैंने आपको बता दिया था स्टॉक थोड़ा नीचे जाएगा, थोड़ा रिवर्सल लेगा, आप स्टॉक को रीबाई करिए। दोस्तों वो चांस आ गया है हम लोगों को स्टॉक को रीबाई करने का। आप अभी भी यहीं भी कहीं भी रीबाई करके चल सकते हैं। आपको समझ में नहीं आ रहा है कि मैं बोल रहा हूँ आप लोगों को फोर नॉट फोर पे भाई एंट्री लेके चले, थ्री नाइन्टी पे एंट्री लेके चले। देखिए आपको मैं प्राइस के साथ बता दूंगा आगे चल के चार्ट एनालिसिस करते हुए। आप कुछ भी टेंशन मत लीजिए, कुछ भी पैनिक में मत रहिए, क्योंकि दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त। आप लोगों के लिए मैं अच्छे से अच्छे लेवल्स निकालूंगा, अच्छे से अच्छे टारगेट्स निकालूंगा इस स्टॉक के अंदर। चलिए आ जाता हूँ आज के दिन इसके अंदर क्या क्या मूवमेंट बना था आप लोगों को बताने के लिए। आज का दिन है दोस्तों thirteen June twenty twenty Tuesday. Axis bank का Closing Price है four nought six point sixty five पैसा। आज इसने डे हाई बनाया है फोर फोर्टीन पॉइंट एटी पैसा एंड डे लो है four nought four point zero five पैसा। देखिए दोस्तों ये चाहा तो बीस या तीस रुपये गिरा के हम लोगों को पैनिक दे सकता था, पर ये देखिए फोर नॉट फोर से लेके फोर फोर्टीन यानी दस रुपये से ही ट्रेड कर रहा है। जो स्टॉक डेली इंट्राडे में ही पंद्रह बीस तीस रुपए का इंट्राडे देता था, वो स्टॉक दस रुपए से ट्रेड कर रहा है। देखिए गौर फरमाइए, समझिए कि ये खाली दस रुपए का ट्रेड आज क्यों करा है, क्योंकि देखिए कल भी ये रिवर्सल जाना शुरू करा तो पैनिक मत होइए, बस स्टॉक को रिबाई करिए। मैं कभी भी स्टॉक सेल करने की सजेशन नहीं देता हूँ दोस्तों। चलिए मैं आगे बढ़ जाता हूँ। आपको चार्ट एनालिसिस पे चार्ट एनालिसिस करते हुए आपको टारगेट लेवल, एंट्री और एग्जिट बता दूंगा कि कहाँ कहाँ होने चाहिए, आप एग्जिट और एंट्री कहाँ करें। तो चलिए दोस्तों मैं आपको अभी तक ही बता चुका हूँ, मैंने आपको एक ही चीज़ बताई थी जब ये 390 370 के लेवल्स भी एक पास भी था, मैंने आपको एक ही चीज़ बताया था कि इसके अंदर 430 440 लेवल्स आने वाले हैं। आप देख सकते हैं 430 इधर 440 लेवल्स को पूरा अचीव होते हुए 448 से इसने रिवर्सल ले लिया है। देखिए दोस्तों मैंने पक्की बात कही थी आप लोगों को कि अगर ये टारगेट्स को अचीव कर लेगा तो थोड़ा सा रिवर्सल लेगा। रिवर्सल तो उसको लेना ही चाहिए, क्योंकि जो इसने मूवमेंट लेके जो इसने अपर ट्रेंड मारा था दोस्तों, वो अपर ट्रेंड के लिए इसको रिवर्सल लेना ज़रूरी था। देखिए अभी भी आप रिबाई लेके चल सकते हैं फिर से स्टॉक 430 440 लेवल्स के लिए। टाइम लगेगा दोस्तों, एक या दो दिन लगेगा, एक हफ्ता भी लग सकता है, पर ये लेवल्स आएंगे। मैं आपको बार बार हर बार मेरे हर वीडियो में बताता हूँ, चाहे तो आप IndusInd bank, Tata Motors, Indian Bulls Housing Finance, Glenmark Pharmaceuticals, आप पूरे के पूरे स्टॉक के वीडियोस देख सकते हैं, पूरे के पूरे टारगेट्स अचीव हो चुके हैं। मैं आपको कहीं भी बाई करने या एंट्री करने के लिए कहता हूं, आप वहां एंट्री कर लीजिए, ग्रैब कर लीजिए, खींच लीजिए शेयर को आपके पोर्टफोलियो के अंदर, क्योंकि वो पोर्टफोलियो भी लॉन्ग टर्म का नहीं होता है दोस्तों, एक या दो हफ्ते के अंदर ही टारगेट्स पूरे के पूरे अचीव हो जाते हैं।
आप मुझे फॉलो कर रहे हैं तो आपको समझ में आ रहा होगा जो मैं आपको बात बताना चाहता हूँ। देखिए अब इसने एक चांस हम लोगों को एक हिंट दे दिया है, एक ट्रिक दे दिया है। दोस्तों अपने हर वीडियो में मैं बताता हूँ छोटा सा छोटा ट्रिक और एक नो लॉस स्ट्रैटेजी जिसके अंदर स्टॉक मार्केट के अंदर नुकसान नहीं होते। ट्रिक से आप लोगों को समझ में आता है, पैनिक नहीं होना चाहिए। वो ट्रिक यही है। देखिए इसने जो गैप डाउन में ओपनिंग किया था कल के दिन 29 जून के दिन, उसको क्लोज करने की कोशिश करेगा ही करेगा। वो मैं आपको कैसे बता रहा हूँ दोस्तों, इसी हवा में नहीं फेंक रहा हूँ, आपको एग्जाम्पल के साथ बता रहा हूँ। देखिए इधर जिसने गैप डाउन में ओपनिंग किया था वो तो वही दिन क्लोज करते हुए चला है, और जिस इसने भी देखिए गैप अप में ओपनिंग किया था वो भी उसी दिन क्लोज करके चला है। पर जो गैप डाउन इसने 29 जून के दिन दिया था वो क्लोज नहीं करा है अभी तक, यानी इसको क्लोज करने की कोशिश करेगा 420 425 लेवल्स के पास। आप अभी भी मैं आपको एक छोटी सी चीज़ बताना चाहता हूँ, अगर आप 430 440 तक पेशेंस नहीं रखना चाहते हैं, आप आपको अगर ये स्टॉक नीचे जाता हुआ दिख रहा है, आप पैनिक में आ जा रहे हैं, तो आप अगर 425 के लेवल्स तक भी आप एग्जिट ले ले सकते हैं दोस्तों। पर मेरा एग्जिट कांस्टेंट है, फिक्स है दोस्तों 430 440 लेवल्स का। मैं अभी भी आप लोगों को एक ही चीज़ बता रहा हूँ, 440 430। मैं आप लोगों के लिए, आप ज़्यादा पैनिक नहीं होना चाहते हैं, आप कम से कम प्रॉफिट में हट जाना चाहते हैं तो भी 425 पे आप एग्जिट हो सकते हैं दोस्तों। देखिए मैंने आपको लेवल्स बता दिए, टारगेट बता दिए, जो मूवमेंट इसमें पकड़ा था वो मूवमेंट बता दिया। दोस्तों आप सोचे होंगे इधर चार्ट एनालिसिस कहाँ हुआ है, जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ। देखिए दोस्तों चार्ट एनालिसिस ऐसे नहीं होता है कि इधर ब्रेक करेगा तो ऊपर जाएगा, इधर से इधर इसने रिवर्सल ले लिया है तो नीचे ही आते हुए दिखेगा। मैं ऐसे बात नहीं करता हूं दोस्तों, ऐसे मैं बात करने लग गया तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, आपको चार्ट एनालिसिस समझ में ही नहीं आएगा। इसके लिए मैं इसके अंदर रफ एंड टफ यानी मोटी मोटी बात करता हूँ दोस्तों। वो मैं आपको कैसे बताता हूँ, देखिए इसके अंदर जो इसने मूवमेंट पकड़ा है इसको तो क्लोज करने की कोशिश करें, मैंने आपको ये भी बताया था पिछले वीडियो में, उसके पहले वीडियो में बता दिया। देखिए इसने उसको पूरा का पूरा क्लोज कर दिया है। देखिए मैं आपको जो भी बताता हूँ वो तो पूरे के पूरे अचीव हो जाते हैं विद मूवमेंट के साथ। और इसके अंदर जो प्राइस एक्शन है, प्राइस एक्शन भी बहुत बढ़िया है, जो दो दिन के अंदर नहीं हुआ है, जो पिछले कैंडल चार्ट के अंदर हम लोग देख सकते हैं वो प्राइस एक्शन दो दिन के मूवमेंट में नहीं है। दो दिन से ये स्टॉक बस दस रुपए के आर पार ही खेल रहा है, यानी ये हम लोगों को ललकारा है कि आप सेल कर दीजिए। देखिए पेशेंस रखिए, बाइंग करिए। देखिए मैं आपको डायरेक्ट प्राइस बता रहा हूँ, एंट्री लेवल बता रहा हूँ, एग्जिट लेवल भी बता रहा हूँ। आप चाहे तो 400 लेवल्स पे भी एंट्री ले सकते हैं, 415, 410 कहीं भी एंट्री ले लीजिए, आपका फिक्स्ड एग्जिट होगा दोस्तों 430, 440। चलिए मैं आपको समझा चुका हूँ लेवल्स, टारगेट्स और जो मूवमेंट इसमें हो रहा है। चलिए मैं आगे बढ़ जाता हूँ आपको टारगेट्स देने के लिए जो कल के दिन होने वाले हैं, आज के वीडियो में आपको बता दूंगा दोस्तों। तो चलिए।
ये मेरा telegram channel है, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन लिंक में लिंक है, जाइए लिंक को हिट कर लीजिए और ज्वाइन कर लीजिए मेरा Telegram channel for intraday live tips and stock market updates के लिए। दोस्तों मैं हर वीडियो के अंदर वीडियो के अंत तक स्ट्रैटेजी बता देता हूँ, नो लॉस स्ट्रैटेजी। देखिए आज मैं दो नो लॉस स्ट्रैटेजी लेके आया हूँ, जिसके अंदर एक में स्टॉप लॉस नहीं होगा और एक के अंदर स्टॉप लॉस होगा। दोस्तों आपको पहले टारगेट समझा देता था मैं अपने हर वीडियो के अंदर, आज आपको पहले टारगेट नहीं समझाऊंगा, टारगेट अंत में समझाऊंगा। अब मैं समझा नहीं सका तो भी आप स्क्रीनशॉट निकाल ले सकते हैं, आपको समझ में आ जाएगा मैं आपको नो लॉस स्ट्रैटेजी समझाते वक्त। तो चलिए आ जाता हूँ मैं पहला नो लॉस स्ट्रैटेजी। देखिए नंबर वन है दोस्तों नो लॉस स्ट्रेटेजी। आप इस Axis Bank के ऊपर आप कितना भी बाई कर रहे हैं, hundred twenty, two hundred, three hundred, thousand, ten thousand stock भी बाई कर रहे हैं, वो आपके हिसाब से हंड्रेड परसेंट क्वान्टिटी हो गया। देखिए आप क्या करिए, पहले टारगेट पे सेवेंटी फाइव परसेंट लगा लीजिए, सेकेंड टारगेट पे ट्वेंटी फाइव परसेंट लगा लीजिए। अगर ये सेलिंग भी गया बाइंग भी गया, टारगेट्स पे क्वांटिटी सेम लगाइए दोस्तों। अगर पहला टारगेट अचीव हो गया तो आपको पूरा का पूरा सेवेंटी फाइव परसेंट प्रॉफिट होगा। सेकेंड टारगेट भी अचीव हो गया तो आपको पूरा पूरा वन ट्वेंटी फाइव परसेंट का प्रॉफिट होगा। अगर सेकेंड टारगेट अचीव नहीं हुआ है फोर फिफ्टीन के पास, वो ट्वेंटी फाइव परसेंट का क्वांटिटी जो आपके पास हंड्रेड परसेंट में था, आप वो ट्वेंटी फाइव परसेंट के क्वांटिटी को पहले टारगेट पे भी लगा सकते हैं, आपको पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट का प्रॉफिट होगा दोस्तों। अगर टारगेट्स अचीव नहीं होने से पहले स्टॉप लॉस भी अचीव हो गया, हिट हो गया है, तो भी आपको छोटा सा छोटा नुकसान होगा, पर आप तो स्टॉक मार्केट से एग्जिट नहीं करेंगे। और एक बात दोस्तों, दूसरा स्ट्रैटेजी है, इसके अंदर स्टॉप लॉस नहीं होता है। ये लाइटली हेजिंग भी समझिए, नहीं तो ऊपर जाते हुए स्टॉक को हम लोग एवरेज यानी हम लोग बाइंग कर चुके हैं, नीचे जा रहा है स्टॉक तो भी ज़्यादातर लोग हेजिंग यानी एवरेज एवरेज करने की कोशिश में रहते हैं। वैसे भी ये नो लॉस स्ट्रैटेजी है दोस्तों। वो कैसा करिए, देखिए अगर आप फोर नॉट एट के पास बाइंग कर चुके हैं, पहला टारगेट भी अचीव नहीं हुआ है, सेकंड यानी पहला टारगेट अचीव नहीं हुआ तो सेकंड टारगेट अचीव होगा ही नहीं, तो पहला टारगेट भी अचीव नहीं हुआ है तो नीचे जाते हुए दिख रहा है। देखिए दोस्तों फोर नॉट एट है, तो आप क्या करिए, ये स्टॉक डेली इंट्राडे में कितने रुपीस देता है हम लोगों को, उसके हिसाब से आप खेलिए। तो आपको देखिए इसके अंदर थ्री रुपीज़ के नीचे जो आप इसके अंदर जो हंड्रेड क्वान्टिटी खरीद रहे हैं आप, थ्री रुपीज़ नीचे यानी फोर नॉट फाइव के पास आप क्या करिए, फिफ्टी क्वान्टिटी बाई करिए। और फोर नॉट फाइव से भी नीचे जाता हुआ दिख रहा है तो फोर नॉट थ्री होगा दोस्तों। फोर नॉट थ्री में आप फिर से ट्वेंटी फाइव बाई करिए। फोर नॉट थ्री से भी नीचे जाता हुआ दिखा तो आप क्या करिए, फोर हंड्रेड में हंड्रेड बाई करिए। इसमें क्या होगा, जो आपका एवरेज होगा जो फोर नॉट एट पे था वो एवरेज आप लोगों को फोर नॉट फोर या फोर नॉट फाइव पे आएगा। आप four nought six, four nought seven, four nought eight पे किधर भी एग्जिट हो जा सकते हैं, जिसके अंदर स्टॉप लॉस नहीं होगा दोस्तों, बस एवरेज ही होगा। वो आपके क्वांटिटी के हिसाब से थ्री थ्री रुपीज़ के डिफरेंस में आप खेल सकते हैं। आपको बता चुका हूँ दो नो लॉस स्ट्रैटेजी। आप ये दो नो लॉस स्ट्रैटेजी लेके चलेंगे तो भी आपको स्टॉक मार्केट में नुकसान नहीं होगा। नुकसान होगा तो भी कम से कम छोटा सा छोटा नुकसान होगा दोस्तों, पर आपका कैपिटल आधा से आधा खत्म नहीं होगा। चलिए अब मैं आ जाता हूँ टारगेट्स के ऊपर। टारगेट्स है दोस्तों, आज का दिन है थर्टीन जून 2020, आज का डे है ट्यूसडे। Axis Bank का क्लोजिंग प्राइस है four nought six point six five पैसा। ये जो मैं टारगेट्स निकाला हूँ, टारगेट्स कल के लिए यानी फर्स्ट जुलाई वेडनेसडे 2020 के लिए। एक्सपेक्टेड प्राइस है फोर नॉट एट, मेरा एक्सपेक्टेड प्राइस है बाइंग साइड के लिए फोर नॉट एट है। इसका पहला टारगेट होगा फोर ट्वेल्व, सेकंड टारगेट होगा फोर फिफ्टीन, स्टॉप लॉस के साथ चलिए फोर नॉट थ्री के पास। मेरा एक्सपेक्टेड प्राइस है सेलिंग साइड यानी डाउन ट्रेंड टारगेट के लिए फोर नॉट थ्री। सेलिंग का आपका पहला टारगेट होगा three ninety eight, second target होगा फोर नाइन्टी सिक्स, स्टॉप लॉस के साथ चलिए फोर नॉट एट के पास। देखिए दोस्तों, इस वीडियो के अंदर आपको मैंने चार्ट एनालिसिस के ऊपर छोटा ट्रिक बता दिया है। नो लॉस स्ट्रैटेजी आप हर वीडियो में मैं एक बताता हूँ, इस वीडियो के अंदर मैं दो बता चुका हूँ दोस्तों। दोनों में आप कोसा भी लेके चलिए, आपको मुनाफा होना ही है, नुकसान होगा तो भी कम से कम नुकसान होगा दोस्तों। आज के दिन मेरे तरफ से इतना ही है, धन्यवाद। Thank you for watching my video.